देखो आपने ये लिख लिया कि हाँ ये करते हैं। कुछ और की बात करते हैं जो एसिड डेरिवेटिव से हम बात कर सकते हैं। हमने अभी तक ये पढ़ा है, क्या ये शो करेगा? बिल्कुल ये करेगा, बहुत कम सही लेकिन करेगा ट्यूटोमेरिज्म। क्या ये करेगा? हाँ करेगा, बहुत ज्यादा ही सही लेकिन करेगा। क्या ये करेगा? मैंने एम आई टू कहा है, करेगा, करेगा। क्या ये करेगा? नहीं, क्योंकि इसमें ये वाला हाइड्रोजन बहुत ज्यादा एसिडिक है, तो ये एसिड नहीं करेगा। एसिड डेरिवेटिव्स कर जाएंगे लेकिन ये नहीं करेगा। बोलो यस और नो? इतना ज्यादा एसिडिक है ये नहीं कर पाएगा। समझ में आ रहा है? ये नहीं कर पाएगा। क्या ये कर पाएगा? यहां रेजोनेंस बहुत ज्यादा भी नहीं है, बहुत कम भी नहीं है, दोनों ही चीजें बहुत ज्यादा दिक्कत हो जाती है, नहीं कर पा रहा है। इस तरफ तो नहीं कर पा रहा है, दूसरी तरफ देखना पड़ेगा। तो एसिड डेरिवेटिव्स में कौन सा कर पा रहा है? सिर्फ एमाइड देखा जाए तो ये एसिड डेरिवेटिव्स थोड़ी ना है, सिर्फ एमाइड कर पा रहा है, लिख सकते हैं। एसाइल हैलाइड नहीं कर पा रहा, एस्टर भी नहीं कर पाएगा अपने आप में। इस तरफ कर ले बात अलग है, इस तरफ तो नहीं कर पाएगा। मैं फिर कह रहा हूं इस तरफ का मैं गारंटी नहीं ले रहा हूं, ठीक है, ये नहीं करेगा मेरे हिसाब से, तो इस तरफ तो नहीं कर रहा है, ठीक है। कोई डाउट? ये निकल चुका है इसलिए नहीं कर रहा, ये इधर भी नहीं कर रहा, इधर भी चांसेस ना के बराबर, इधर भी चांसेस वैसे ना के बराबर ही है क्योंकि वो रेजोनेंस में है। सही है। अब आगे हमें ये चीज समझ में आ गई कि कौन सा कर रहा है कौन सा नहीं कर रहा है, इनमें भी हमें देखना पड़ेगा। यानी आप दिमाग में ये बना दो ऐसे डेरिवेटिव्स में सिर्फ एमाइड, बाकी भूल जाओ, एल्डिहाइड कीटोन तो है ही, और जो करते हैं मैंने अलग से बना दी है। समझ में आई? कौन ज्यादा स्टेबल है, कीटोन फोन या इनोल? तो कमेंट ऑन स्टेबिलिटी ऑर्डर एक टॉपिक डालते हैं, स्टेबिलिटी ऑर्डर।
देखो जनरली कीटोन फॉर्म ज्यादा स्टेबल होती है इनोल से जनरली, लेकिन कभी तो इनॉल फॉर्म भी होगी। हाँ, इनॉल फॉर्म कब होगी ज्यादा स्टेबल कीटोन फॉर्म से? जब या तो स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो, स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग, या फिर एरोमेटिसिटी हो। समझ में आ रहा है? तो मुझे किसी ने कहा कि स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन बॉन्डिंग और एरोमेटिसिटी कैसे पता लगाएंगे? मैंने कहा बहुत आसानी है, ध्यान से सुनना। ये इसकी कौन सी फॉर्म है? कीटोन। और ये कौन सी फॉर्म है? कौन ज्यादा स्टेबल है? इनोल। क्या रीजन है? एरोमेटिक है, बस एरोमेटिक। और ये कौन सा है? Non aromatic. इधर देखो कीटोन, क्यों भाई? जनरल केस है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग है ही नहीं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं है। ये मत सोचना ना कि इनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, नहीं, ये एक दूसरे के इतना अलग है, पास है कि ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग ही नहीं कर पा रहे हैं, अलग है मतलब आउट ऑफ प्लेन है, ये समझ लीजिए। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हमें कैसे पता चलेगी यहाँ है या नहीं है? नहीं है, बस मैं बोल रहा हूँ नहीं है तो नहीं है। तो कब होती है? बीच में एक कार्बन मिल जाए तो साइक्लिक बन जाएगा वो, इतनी छोटी रिंग में अनस्टेबल है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ऐसे समझ लें। लेकिन अगर ऐसे बनता तो अब ये ज्यादा स्टेबल है, यानी बीच में सी एच टू आना चाहिए, समझ में आ रहा है? तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, तो कौन ज्यादा स्टेबल है? ये।
पीएच आ जाता है सपोज, तो बहुत ज्यादा स्टेबल हो जाएगा फिर तो, क्योंकि हाइड्रोजन बॉन्डिंग की स्टेबिलिटी पीएच आने के साथ ही बढ़ती है और ज्यादा इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप जुड़ रहा है तो इससे भी ज्यादा हो जाएगी। और अगर दोनों तरफ पीएच आ जाएंगे तो और ज्यादा हो जाएगी। समझ में आ रही है गणित? लेकिन अगर बीच में आपके पास फिर दो कार्बन आ गए बीच में, एक नहीं दो है, बीच में एक ही होना चाहिए, ना तो जीरो होने चाहिए ना दो होने चाहिए। तो आपने बहुत सारे एग्जाम्पल कर लिए, one two three four five six. तो आपने कब इनोल को, मतलब इनोल फॉर्म को ज्यादा स्टेबल पाया है? जब या तो एरोमेटिसिटी हो या स्ट्रॉन्ग हाइड्रोजन हो। एरोमेटिसिटी तो दिख जाती है, एंटी एरोमेटिक है, तो फिर क्या होगा, ये इतना ज्यादा स्टेबल होगा, इतना ज्यादा कि हम बोलेंगे कि ये एरोमेटिसिटी मतलब शो ही नहीं कर रहा है, एग्जिस्ट ही नहीं करेगा ना। समझ में आ गई बात?